आज हम बनाने जा रहे हैं palak rice. आइए चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये मैंने एक कप चावल लिया है, इसको हम डाल देंगे इसमें। एक कप और लिया है, इसको भी डाल देंगे हम। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से चावल ले सकते हैं। अब चावल को हम अच्छे से धो के 10-15 मिनट के लिए भिगो देंगे। चावल को हम हल्के हैंड से ही धोएँगे, ज़्यादा रगड़ रगड़ के नहीं धोएँगे। अगर ज़्यादा रगड़ेंगे तो ये टूटने लगेगा, ये बासमती राइस है, इसलिए। अब चलिए हम चावल धो देते हैं। ये देखिए मैंने चावल को अच्छे से धो दिया है। अब चावल को हम रख देंगे 10-15 मिनट के लिए। ये मैंने पालक लिया है, पालक को मैंने अच्छे से साफ़ करके तीन चार पानी में धो लिया है। पालक को हम पीस लेंगे, आप चाहे काट के पीस लीजिए या ऐसे ही पीस लीजिए। मैंने ये जार ले लिया है, इसमें हम पालक डाल देंगे। पालक मैंने डाल दिया है इसमें। और ये मैंने तीन चार मिर्ची लिए है, चार पाँच, इसको भी डाल देंगे इसमें। आप चाहें तो डाल सकते हैं या ना डालें, जब आप तड़का लगाएँ तब डाल सकते हैं हरी मिर्ची। मैं इसमें डाल के पीस रही हूँ। पालक हम पीस लेंगे। ये मैंने पालक पीस लिया है। अब चलिए हम चावल को रख देते हैं उबलने के लिए। ये मैंने चावल कुकर में डाल दिया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे, एक कप, एक कप और डाल देंगे पानी। मैंने इसमें दो कप पानी डाला है। अब कुकर को हम रख देंगे। गैस हमने ऑन कर दिया है। अब एक सीटी आने तक हम चावल पका लेंगे। ये मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं। ये मैंने चार पाँच लौंग ली है, पंद्रह बीस मैंने काली मिर्च ली है, दो इलायची है छोटी और एक बड़ी इलायची है, एक तेज़पत्ता है और ये मैंने एक लाल मिर्च ली है, इसको मैंने तोड़ लिया है। और ये मैंने तीन प्याज लिया है, प्याज को मैंने छील लिया है और धो लिया है। अब प्याज को हम लंबा लंबा काट लेंगे। प्याज हम बीच से कट करके हमें लंबा लंबा ऐसे काट लेना है। प्याज ज़्यादा ना मोटा काटना है ना ज़्यादा पतला काटना है, हम मीडियम साइज़ में काट लेंगे प्याज को। ये देखिए सारे प्याज हमने काट लिए है। अब हम टमाटर काट लेंगे। एक सीटी आ गई है, अब गैस को हम बंद कर देंगे। ये मैंने एक टमाटर लिया था, टमाटर को मैंने छोटा छोटा काट लिया है। और ये मैंने पाँच दस काजू लिया है, इसको भी हम डालेंगे चावल में। ये मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर ली है, पनीर को हम पीसेस में काट के इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। पनीर को मैंने छोटा छोटा कर लिया है, अब रोस्ट कर लेंगे हल्का सा। पनीर डाल देंगे हम इसमें। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है। रोस्ट कर लेंगे हल्का।
पनीर को हल्का रोस्ट होने तक चलाते रहेंगे। ये देखिए, मैंने पनीर को रोस्ट कर लिया है। पनीर हम निकाल लेंगे। पनीर हम ठंडे पानी में निकाल के रख देंगे। ये मैंने पानी लिया है, पनीर को मैंने इसी में निकाल दिया है। ये हमने जो मसाले लिए थे, ये डाल देंगे इसमें। तेल को हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। प्याज डाल देंगे इसमें हम। इसको चला देंगे। फ्लेम को हम तेज़ कर देंगे। हल्का ब्राउन होने तक प्याज को हम रोस्ट कर लेंगे। हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है प्याज को, बस हल्का ही ब्राउन करना है। palak rice खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। palak rice को आप कभी बना के खा सकते हैं, लंच में और डिनर में। प्याज हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे, जो मैंने एक टमाटर काट के रखा था। टमाटर हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, टमाटर अच्छे से हो गया है। अब इसमें हम पालक का पेस्ट डाल देंगे, जो बनाया था। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है। पालक को हम पका लेंगे अच्छे से। पालक को हम ढक देंगे। ये अच्छे से पक जाएगा तो उसके बाद हम चावल डालेंगे। पालक चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए, पालक अच्छे से हो गया है। इसमें ऑयल ऊपर दिखने लगा है। अब इसमें हम चावल डाल देंगे। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से चावल डाल सकते हैं। थोड़ा सा चावल डाल के हम पहले इसमें मिला देंगे। ये देखिए, चावल मैंने पालक में डाल दिया है। चावल को मैंने अच्छे से मिला दिया है। इसमें मैंने अभी नमक नहीं डाला है। आप जैसे दो कप चावल ले रहे हैं तो दो कप आप पालक का पेस्ट ले लें। टेस्ट अनुसार हम नमक डाल देंगे इसमें। नमक अच्छे से हम मिला देंगे चावल में। चावल हमें हल्के हैंड से ही चलाना है। इस टाइम हम फ्लेम को कम ही रखेंगे। और पनीर जो हमने ली थी, इसको डाल देंगे हम इसमें। और ये मैंने पाँच दस काजू लिए थे, ये भी डाल देंगे। अच्छे से हम मिला देंगे सभी चीज़ों को। ये देखिए, palak rice बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम एक बाउल में या प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, palak rice बनके तैयार है। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है, ग्रीन ग्रीन। एक बार आप सब भी बना के ट्राई करें। palak rice खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसको दो तरीके से बना सकते हैं। आप कुकर में भी बना सकते हैं इसको। सारे तड़के डाल के उसमें हम पालक डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद चावल डालेंगे, अच्छे से मिक्स करके उसमें सारे नमक वगैरह सब डाल के उसको बंद करके एक सीटी हम लगा लेंगे। इस तरीके से भी बना सकते हैं। और पालक का पेस्ट बना के हमें डालना है उसमें। आप सबको अगर हमारी video acchi lage तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर रेसिपी पसंद आए तो comment box में ज़रूर बताएँ कैसी बनी है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आप सबको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.